क्या है Hello everyone दिखिए अब next topic करते हम diffraction of light at single slit देखो diffraction of light at Đ могутεकंद बढ़ना है तो हम इफ र स्क्रीन बना रहे हैं तो हमें एक सिंगल श्लीट इस त्रिक्के से ठीक यह सिंगल इस है यहां पर यहां पर हम पैटरण उबजर्द करएंगे और पर किया होगी? bright value कि density क्या होगी? कम होती चल जाएगी. अगर हम center से compare करें और जैसे जैसे उपर इस side जाएगे और नीचे इस side जाएगे तो वहाँ पर जो brightness होगी, bright value क्या होगी? कम होती चली जाएगी. clear? अब देखो ज़रा यहाँ पर यह हमारे पास जैसे मालो तो यह हमारे पाद एक single slit है इसको नाम हमने दे दिया है आपर A B और जिसकी जो यह width है कितनी है मालो A है clear समझे रहे चीज़ ठीक है अब यहाँ पर ध्यान से समझना इसका यह center हमने क्या ले लिए ले लिए ठीक है यहाँ से बिल्कुल straight screen पर जो point है वो क्योंसा है ओ है अब देखो जो यहाँ से light ऑव्वेस बात एक तो इस तरीके से और यहाँ इस तरीके से ऐसे जाने बाती है ठीक है समझते हो यह बात मैंने अभी पहले आपको बढ़ाई है ठीक है लेकिन यहाँ पर क्या होगे पैटरंस सारे observe होंगे ठीक है अब जैसे मालो जो light इस slit में से निकलिया और यहाँ पॉइंट पर पहुंचेगी उनका तो distance क्या रहेगा मतलब यहाँ से देखें और यह Central Bright बनता था ठीक है तो यहाँ पर भी क्या होगा है हमारा Central Maxima होगा ठीक है ब्राइट के लिए हम बोलते है Central Maxima होगा Center पर तो हम यहाँ पर एक.p consider कर लिते हैं जैसे ठीक है यहां पर यह.p consider कर लिया जहां पर contributors करते हैं पेटरन को ठीक है और यह दूरी ज़ो है ओ इस सब जीजे अब देखोSiau a से पीक यह होगी हमारे पास path length एक और यहां से एक यह हो गई ठीक है अब यहां से हमें साफे बचला है AP छोटी है और BP बढ़ी है ठीक है तो कितना path difference आया इनका ठीक है तो हम क्या करेंगे एक perpendicular डालेंगे BP पर A से ठीक है तो यहां से अगर हम देखो यह इस तरीके से एक perpendicular डाल दिया और जिसको यहां पर point दे दिया मैंने N तो यह AP अब किसके बराबर है एन-P के ठीक है तो path difference कितना है अगर हम देखें BP में से यह वाला NP माइनस करो तो यह BN path difference आया समझ रहे हो यह सब चीज़े ठीक है अगर हम देखें न AP और BP में ठीक है न कितनी बड़ी है यह वाली BP तो कितनी बड़ी है B N बढ़ी है तो यह path difference आ गया है हमारे पास के इतनी बात समझ में आ रही है या नहीं ठीक है अब देखो ज़रा यहाँ पर यही सब बातें यहाँ लिखी हुई है जो अपर हमने लिखी है क्या है A B is an opening A B का एक opening है A wide A इसकी width हो गई O is a point on a screen O का है एक point है screen पे at distance D जिसका यहाँ पर distance मान लो यह कितना है capital D है such that the waves from A and B reach at the same distance यहाँ पर क्या होगा same distance पे reach करेंगे and same phase में होगी तो O is a central bright तो यह कैसा होगा हमारा central bright, central maxima बोल सकते हैं इसको and let P is a point at elevation of angle theta theta, theta elevation पे यह देखो यह angle है theta देखो यह theta कौन सा angle और कहां से हमने इसको मानना है तो यह देखो ज़रा अगर हम यहाँ C से एक reference line लें यह वाली इस तरीके से यह ठीक है न इन दोनों का हो गया एक reference C से हो गया हमारा center से तो हम इस में जो theta consider करेंगे इसके लिए अगर C हमने एक reference line माननी तो C वाली line से हम क्या करेंगे एक theta consider करेंगे ठीक है तो यह line और C की यह वाली line ठीक है तो यह वाला जो angle है आपका यह कितना है theta है यह सी से चो जारी है और सी से ओ मैं जारी है यह एंगल चीटा चीटा क्योंकि रखेशत पर कितने एंगल कंड़ पर समझ चाले हैं इतनी पर ऊलूरी कि एलिवेटटी है या an ठीक है अब देखना जरा इसके अंदर यह जो है बी एन फिक है मैं बना लेता हूं मैं देखो यह है A और यह है B और यह है आपके पास N ठीक है इस तरीक के से यह वादा N point है ठीक अब देखो यह यहाँ पर कितना है 90 degree है यह 90 degree है ठीक अब यह वाले angle कितना हुआ यहाँ पर यह चोटा है इसलिए मैंने अलग से बना है थीटा ठीक है आप देखो ये C से जो O जा रही है लाइन इस पर ये AB परपेंडिकुलर है ध्यान से देखो AB परपेंडिकुलर है ठीक है और ये जो CP जा रही है ठीक है इस पर ये आपके बाद AN परपेंडिकुलर आ रहा है देखो ध्यान से देखो इसको BP पे परपेंडिकुलर डाला था न हमने तो यह यानि कि CP पे भी परपेंडिकुलर ही आ रहा है कैतनी बात समझ रहे हो या नहीं मतलब CO line का परपेंडिकुलर AB और यह वाली line जो CP है इसका परपेंडिकुलर यह आ रहा है AN तो मतलब इन दो line के बीच में इस थीटा था ना CP और CO और इनके दो परपेंडिकुलर यह है AB और AN तो इनके बीच का एंगल भी वही होगा जो इन दो line के बीच का एंगल है इतनी बात को समझ रहे हो यह जो दो line थी CP और CO इनके परपेंडिकुलर हैं आपके पास यह वाला CP का परपेंडिकुलर यह हो गया AN और इस CO परपेंडिकुलर हो गया यह AB ठीक है तो इन दो line के बीच में जितना एंगल है उतना ही इन दो परपेंडिकुलर मदले इनके उपर दो परपेंडिकुलर है इनके बीच में भी एंगल वही होगा तो यह थीटा होगा है इसनी बात समझ में आ गई है ठीक है अब देखो यहां पर हम यहां लिख लेते हैं यह चीज पात डिफ्रेंस लिख लेते हैं पहले दो ठीक है तो पात डिफ्रेंस यहां लिखते है प्लीक है तो बीपी माइनस में ऑगया और अभी अभी हमने बात कि थी यह वज इसके इक्वल होगepherपी के एक्वल होगी इन प्या नीं में ऍसलीन टो किसल तो बिएन बजाएगा ना तो पार्टी friends कितना आ स्वाइब हमारे पास लिसक और यहाँ लिग देंगे हम मेंट इंटरिंगल A, B, N A, B, N में देखो ज़रा मुझे क्या चाहिए? ये बादा चाहिए ये B, N चाहिए ठीक है? और ये मुझे पता हिए कितनी है? A है ठीक है? तो मıtला ये दो साइड से हैं हम ठीक है? अब मुझे ये देखना है ये क्या है और ये क्या है? देखो ये 90 है और ये थीटा है थीटा के सामने वाला होता है perpendicular क्या होता है ये परपेंडिकुलर होता है और 90 डिगरी के सामने वाली होती है हाइपोर्ट ठीक है तो मुझे P और H का ही relation कुछ चाहिए तो वो होता है साइन थीटा में तो हम यह साइन थीटा लगाएंगे देखो जरा तो साइन थीटा होता है P by H तो P क्या है इसमें B N है और H क्या है देखो जो हमें निकालने होती है वो देखने होती है साइट और जो चीज दियू होती है वो वाजी साइट उन दो साइटों के बीच का ही relation देखना है तो वहीं लगेगा साइन लगना है कोस लगना है टैन लगना है उस तरीके से समझ रहे इतनी वाद तो यहां पर हमें पता था कि हाइपोटनीस दियूए है और पर पेंडिकुलर निकालने है तो P और H का relation किसमें आता है समझ रहे तो यह बी एन जो है पार्ट डिफरेंस आपको पार चल गया है यहां से कितना होता है ए साइन थीटा क्यातनी बात क्लियर है आप यहां पर हमने कंडिशन फॉर सेकेंडरी मैक्सिमा लिखा हुआ है पला है फिर यहां था इसे लगा है यहां से अगने फॉर्च को सिम्ट होताँ है आपके पास न्यू सौर्स उफाफ लाइड बन जाता है जिसको हम क्या बोलते हैं सेकनरी वैवलेट्स हमारे पास हमारे पास कि rise पॉर अडहते है ओटके तो यह जो लाइड होती है सारी के सारी आगए वाली है secondary wavefronts वाली है तो उनी की वज़े से bright या dark बनेगा तो इसलिए हमने secondary maxima बोल दिया इसको इस case में diffraction वालों में और secondary minima बोल दिया वैसे आपको बता है maxima bright वाला ही होता है minima dark वाला ही होता है यही चीज़ है ठीक है अब यागे graph आएगा उसमें आपको पाज़ लाएगा ठीक अब यहाँ पर जो हमने observe किया है कि जो p है वो bright point है जब path difference कितना होगा path difference की है हमने observation करके यह आपको learn कर लेनी है ठीक है इसी त्रीके से clear तो यह कितनी है आपके पास 3 lambda by 2 आएगी maxima case में 5 lambda by 2 तो इसकी जो journal जो हम formula लिखेंगे वो क्या लिख सकते है 2n plus 1 lambda by 2 अगर आपको याद हो यह interference में जब हमने बात की थी condition for constructive or destructive तो वहाँ पर part difference देखना आप ठीक है वहाँ maxima का case था वहाँ पर था n lambda क्या था वहाँ पर n lambda था जो की इसमें minimum में बनेगा जो की इसमें यहाँ पर देखो minima के case में बनेगा वो वहाँ पर condition for constructive, destructive, interference के case में जो part difference बनता था maxima के case में n lambda बनता था लेकिन यहाँ पर यहाँ इस case में maxima में 2n plus 1 lambda by 2 बनता था जो की वहाँ minimum में क्या बनता था 2n minus 1 lambda by 2 बनता था ठीक है वहाँ minus में होती थी term क्योंकि वहाँ पर start होता था वो lambda by 2 से यहाँ पर यह होता है 3 lambda by 2 से तो यह plus 1 एड़ करके इसमें यह general form बनाई है हमने ठीक है और यहाँ पर यह n lambda ही है वहाँ maxima के case में n lambda होता है यहाँ minima के case में n lambda बे होता है part difference क्यातनी बात clear है या नहीं है ठीक है समझते हों यह सब चीजे तो इस वज़े से मैंने आपको यह चीज़ बताई है confusion हो जाती है बच्चों को तो diffraction के case में याद रखना maxima के case में वहाँ का minima वाला आ जाता है ठीक है interference वाला जो कि वहाँ 2n-1 था बस यहाँ पर यह प्लस 1 हो जाता है ठीक है और secondary minima के case में diffraction में जो interference में आपके पास maxima में आया था part difference n lambda वो यहाँ minima में बनता है क्यातनी मत clear old है maxima वाला यहाँ minima में है और वहाँ का minima था वो यहाँ maxima में है बस यहाँ पर प्लस आ जाता है क्योंकि अगर आपको याद हो वहाँ का minima था उसमें 2n-1 lambda by 2 आता था ठीक है clear है यहाँ पर बस maxima में वही ले लेंगे लेकिन plus लगा देंगे अब ठीक है उसकी भी कारण के है कि यहाँ 3 lambda by 2 से start होता है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यही चीज होगी देख लो यहाँ पर भी यहाँ का condition for secondary minima या dark का case है हमारे बाद secondary minima बोलते हैं dark को जो कि महाँ minima बोलते थे normally ठीक है interference में तो यहाँ पर जो पी अगर हम dark point consider करेंगे तो part difference कितना होना चाहिए उसका lambda 2 lambda 3 lambda होना चाहिए and so on यानि कि general form हो गई n lambda तो a sin theta n is equal to में क्या लिख सकते हैं and lambda और इसमें याद रखना है इन में एन जो है 1 2 3 1 2 3 start होता है clear एतनी बात या नहीं ठीक है तो यह चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि अगर आपको याद हो हाँ and lambda वाला केस था तो वहां से 0 से स्टार्ट होता था लेकिन यहां 0 से नहीं स्टार्ट होगा यहां and lambda वाला भी 123 से ही स्टार्ट होगा तो बार-बार मैं आपको बता रहा हूं जो confusion होती है बच्चों को क्योंकि बिल्कुल उल्टा केस है जो आपके interference में था interference में जो आपके बास के इतनी बात clear है या नहीं है ठीक है अब नेक्ट वीडियो में इसका ग्राफ देखते है क्लियर ओके जी थैंक यू